Hello friends, welcome on my channel psychology world. और यहाँ हम बात कर रहे हैं NTA NET PSYCHOLOGY के बारे में। और यहाँ पे हमारा सेकेंड यूनिट चल रहा है Research Methedology and Stats का। और यहाँ पे हमारी प्रीवियस वीडियोस में हमने बात की थी Sampling के बारे में और हमने Sampling के टाइप्स के बारे में देखा था और साथ ही साथ में हमने देखा था कि इसको दो भागों में बांटा गया है, probability and non probability Sampling. Probability Sampling को हमने लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा हुआ था, साथ ही साथ हमने सिंपल रैंडम सैंपल क्या होता है इसको भी हमने देखा था। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रेटिफाइड रैंडम Sampling के बारे में। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये कई बार आ चुका है और इसमें बच्चे काफ़ी कंफ्यूज भी हो जाते हैं। सो इसको हम बहुत ही ईजी वे में आज समझने की कोशिश हम करेंगे। So what is stratified random Sampling? स्तरित यादृच्छिक प्रतिदर्श क्या है? सो, यह प्रतिदर्शन की ऐसी विधि है या ऐसी प्रविधि है जिसमें शोधकर्ता जीव संख्या की कुछ ज्ञात विशेषताओं के अनुरूप प्रतिदर्श का चयन करने की कोशिश करता है। और यहाँ पे मैंने एक ग्राफ भी बना रखा है, तो यहाँ इसको पहले हम समझ लेते हैं क्या होता है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे आ, ये रैंडम सैंपल की अगर हम बात करें, जो कि लास्ट वीडियो में हमने बात की थी सिंपल रैंडम सैंपल के बारे में, सो ये सिंपल रैंडम सैंपल से भी ज़्यादा ये साइंटिफिक होता है, क्योंकि यहाँ पे साइंटिफिकली यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे पॉपुलेशन को कई पार्ट्स में डिवाइड कर लिया जाता है, उसके बाद फिर वहाँ से रैंडमाइजेशन का यूज़ करके वहाँ से फिर सैंपल को लिया जाता है। इसलिए ये थोड़ा सा और ज़्यादा साइंटिफिक हो जाता है as compare to random sample. So जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल हम समझते हैं, जैसे हमें कुछ बच्चों पर कोई स्टडी करनी है कि उनकी लर्निंग कैपेबिलिटी कैसी है, उनका जो मार्क्स होता है वो किस तरह से आता है, या मार्क्स के अकॉर्डिंग बच्चे कितने तेज हैं, कितने इंटेलिजेंट हैं, अगर इस तरह की हमारी कोई स्टडी होती है तो हम क्या करेंगे, हम किसी कॉलेज में जाएंगे या किसी स्कूल में जाएंगे और वहाँ पे हम देखेंगे कि जितनी भी स्ट्रीम है, जैसे यहाँ पे मैंने थ्री स्ट्रीम्स को यूज़ किया हुआ है, साइंस, आर्ट्स एंड कॉमर्स। तो सबसे पहले तो कॉलेज जो है वो पॉपुलेशन हो गया, वो पूरी पॉपुलेशन हो गई। वहाँ पर हमने पूरे पॉपुलेशन को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है, जैसे साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स को। फिर वहाँ पे हमने साइंस के कुछ सब्जेक्ट को लिया, तीन चार सब्जेक्ट को लिया, फिर वहाँ से हमने बच्चों को लिया, वहाँ से फिर हमने सैंपल को वहाँ पे हम प्रॉपर क्लासरूम में गए, लॉटरी विधि करी या फिर जिस भी मेथड का हमने यूज़ किया।
और फिर वहाँ से हमने रैंडमाइजेशन का यूज़ करके वहाँ से सैंपल को हमने सेलेक्ट किया। उसके बाद हमने फिर इस पर स्टडी करी, फिर हम प्रॉपर कंक्लूजन पे पहुँचे। तो यहाँ पे क्या होता है कि सिंपल रैंडम सैंपल की तुलना में ये इसमें एक स्टेप और ऊपर काम करते हैं। और इसमें सबसे पहले क्या होता है कि पूरे जो पॉपुलेशन होती है उसको अलग-अलग उसको लेवल बना दिया जाता है और उसके अकॉर्डिंग फिर सैंपल का सिलेक्शन किया जाता है। और सैंपल के सिलेक्शन में ध्यान रखा जाता है कि यादृच्छिकरण का यूज़ किया जाता है, मीन सबके चुने जाने की समान संभावना यहाँ पे होती है। सो, ये इतना ही है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। और आगे हम बात करते हैं एरिया और क्लस्टर Sampling के बारे में। एरिया और क्लस्टर Sampling, कई बार बच्चे क्या करते हैं कि एरिया और क्लस्टर Sampling को नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling के टाइप के रूप में समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको ध्यान में रखना है कि एरिया और क्लस्टर Sampling जो है वो प्रोबेबिल-, प्रोबेबिलिटी Sampling का ही एक भाग है, क्योंकि यहाँ पे रैंडमाइजेशन का गुण पाया जाता है। तो सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं कि इसमें क्या चीज़ें बताई गई हैं। इस विधि का उपयोग सर्वे शोध में अधिक किया जाता है। जहाँ समष्टि काफ़ी विस्तृत हो वहाँ इसका उपयोग किया जाता है। जहाँ यहाँ पे जीव संख्या की कुछ इकाइयों का यादृच्छिक रूप से चयन किया जाता है और फिर उप इकाइयों का यादृच्छिक चयन करके प्रतिदर्श का चयन किया जाता है। और इसका उपयोग भौगोलिक क्षेत्र के अध्ययन पर अधिक होता है, साथ ही इसमें लचीलापन भी अधिक पाया जाता है। और सर्वे शोध में इस विधि द्वारा प्रतिचयन का अधिक यूज किया जाता है और यादृच्छिकरण का गुण यहाँ पे अनिवार्य होता है। सो, अब हम इसको समझ लेते हैं कि एरिया और क्लस्टर Sampling क्या है। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, इसको हिंदी में हम गुच्छा Sampling भी कहते हैं, गुच्छा प्रतिदर्श भी कहते हैं। और यहाँ पे क्या होता है कि जब पॉपुलेशन काफ़ी विस्तृत होता है, बहुत बड़ा होता है, पूरे पॉपुलेशन पर हम रैंडम सैंपल का यूज़ नहीं कर सकते, अगर स्टडीफाइड का यूज़ नहीं कर सकते, वहाँ पे अलग-अलग लेवल में हम अगर नहीं बांट सकते पॉपुलेशन को, तब यहाँ पे एरिया और क्लस्टर Sampling का यूज़ करने की यहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है। और यहाँ पे क्या होता है कि पूरे पॉपुलेशन को यहाँ पे कुछ, पूरे पॉपुलेशन से कुछ वहाँ पे कुछ यूनिट्स का चयन किया जाता है। रैंडमली यहाँ पे कुछ यूनिट लिया जाता है। जैसे अगर हम बात करें कि किसी स्टेट में अगर वोटिंग होने वाली है, उस स्टेट में अगर थर्टी डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो वहाँ पे हम क्या करेंगे कि सभी जगह पे सभी पॉपुलेशन पर तो स्टडी नहीं की जा सकती, तो वहाँ से रैंडम, रैंडमली वहाँ से फिफ्टीन डिस्ट्रिक्ट्स को वहाँ पे सेलेक्ट कर लिया जाता है और उसके बाद उन फिफ्टी फिफ्टीन डिस्ट्रिक्ट्स के अलग अलग पार्ट को रैंडमली चुन लिया जाता है और फिर वहाँ पर जाके अपनी स्टडी करी जाती है, सर्वे मेथड का यूज़ किया जाता है या जिस भी मेथड का यूज़ हम करना चाहें उसका फिर हम यूज़ वहाँ पे करते हैं। तो यहाँ पे मीन्स यहाँ पे इन सारा जो ये सारा जो प्रोसेस चल रहा होता है इसमें एक चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि जब भी हम इसकी यूनिट का यूनिट बनाते हैं या फिर सब यूनिट बनाते हैं तो उसमें यादृच्छिकरण का गुण होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ए से स्टार्ट होने वाले सभी डिस्ट्रिक्ट को हमने ले लिया, ऐसा हम नहीं करेंगे। किसी भी डिस्ट्रिक्ट को हम वहाँ पे ले सकते हैं। सभी डिस्ट्रिक्ट के चुने जाने की समान संभावना होगी। फिर बाद में जब एक यूनिट बनाई जा चुकी है तो फिर वहाँ पे सब यूनिट बनाने के लिए फिर उन डिस्ट्रिक्ट के अलग अलग जो हिस्से होते हैं, जो अलग अलग जगह होते हैं, फिर उनके चुने जाने की वहाँ पे समान संभावना होती है। और इसका यूज़ कब किया जाता है? जब पॉपुलेशन बहुत ही लार्ज हो, बहुत ही बड़ा हो, और साथ ही साथ में जब कि कोई भौगोलिक क्षेत्र का अध्ययन किया जाए तब इसका यूज़ ज़्यादातर किया जाता है। और साथ ही साथ में अगर हम सर्वे मेथड का यूज़ करते हैं तो वहाँ पे सैंपल सिलेक्शन के लिए एरिया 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 और क्लस्टर Sampling वहाँ पे हमारे लिए बेस्ट होती है, क्योंकि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का भी गुण यहाँ पे पाया जाता है, तो इसलिए ये साइंटिफिक भी होती है। सो आई होप आपको ये टाइप्स आपको क्लियर हो गए होंगे। सो, यहाँ पर हमने बात की प्रोबेबिलिटी Sampling के बारे में और ये यहाँ पे हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling के बारे में और इसके टाइप्स को हम वहाँ पे एक एक करके देखेंगे। प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, वहाँ पर मैंने Playlist की लिंक दे रखी हुई है, वहाँ से आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को आप देख सकते हैं। सो आज की वीडियो में मैं यहीं तक रखूँगी। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.